डांस हो गया भाई साहब, रेसिज्म से फाइट हो गई, कुछ नेल्सन मंडेला की कोट पेस्ट कर देंगे और हम भी रेसिज्म से लड़े। काफ़ी भाई इतना नैरेटिव था इस मैच से पहले, इतना पूरा। और चिरिंगी तो ऑफ कोर्स हर ऐसे आ, वैसे तो शायद कल्चरल वगैरह भी चीज़ है, बट क्या फ़र्क पड़ता है उससे। मैच की बात करेंगे क्योंकि डांस वगैरह हो गया, काफ़ी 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 बोरिंग मैच था। I think शायद दोनों दोनों टीम्स ने बहुत कम चांस ले, लाइक दोनों टीम्स ही ए वन से ज़्यादा कम एक्स जी था, पता नहीं पॉइंट सेवन वगैरह दोनों का ऐसा था। और बोरिंग ही मैच था, एटलीस्ट फर्स्ट हाफ के बाद तो काफ़ी बोरिंग हो गया था। लास्ट में थोड़ी लड़ाइयाँ हुई, उसमें मज़ा आया। हरमोसो वगैरह रेड कार्ड ले गया उसका, वो थोड़ा मज़ा आया, डर भी जैसा लगा, बट अदर देन that काफ़ी बोरिंग हो गया था गेम। पर भाई स्टार्ट करेंगे, और क्योंकि मैड्रिड कितने गेम अनबीटन है, अनबीटन क्या मतलब लगातार शायद नौ गेम हो गए जितने भी पता नहीं ला लीगा में जितने, शायद नौ गेम टोटल सीजन के हो गए। और ला लीगा में भी सारे मैच जीत गई और डर्बी जीत गई और अच्छी परफॉर्मेंसेस भाई। पहले तो पहले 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 चुआमेनी की बात करेंगे, स्टीम इंजन, एक ट्रेन का इंजन है, चू चू करता आएगा, भगता हुआ, उखाड़ता हुआ चीज़ें, पेड़ तोड़ता हुआ, टेरेन बिगाड़ता हुआ। I think कि चुआमेनी और वो काफ़ी सिमिलर डायनामिक्स है, लाइक जब तक जितना मेरे को लगता है एटलीस्ट सिमिलर है। जैसे कैसेमिरो कई बार आगे चला जाता था, क्रूस मॉड्रिच को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देता था, पर फ़र्क इतना है कि चुआमेनी एक्चुअल में वो लाइंस ब्रेक कर सकता है। वो पास पास देखा था, क्रेजी पास, एकदम परफेक्ट वेट था, परफ, like perfectly setup for Rodrygo, good finish. और I think वो वो और इसी मूव से पहले वेलवर्दे का वो जो शायद वेलवर्दे ही था या किस वेलवर्दे था I think, और शायद इसी गोल में था जिसने जब उसने कैरी किया था वो part, they were I think the highlights वो। और इन दोनों का गेम काफ़ी वो था वेलवर्दे और उसका। और भाई चुआमेनी तो मेरे को स्टीम इंजन लगता है, लाइक मैं तो ऐसे ही एक्सप्लेन करता हूँ भाई, आएगा तोड़ता हुआ निकल जाता है। और he has that added bit of वो इन्वेंशन और वो पासिंग के साथ वो एबिलिटी जो I think Casemiro से कहीं ना कहीं एक नया, अब ये नहीं पता इंप्रूव कर रही है या नहीं कर रही, वो ऑब्वियसली फ्यूचर लॉन्ग टर्म ही बताएगा, क्योंकि अभी एक इतने छोटे उसमें कहना आसान है। बट कहीं ना कहीं एक एक I think ये कह सकते हो कि कहीं ना कहीं एक डिफरेंट डायमेंशन तो ज़रूर देती है, जो क्योंकि जो कैसेमीरो नहीं कर सकता तो वो ये चुआमेनी नहीं कर सकते, तो वो भाई वो बहुत फ़ायदा है। और I think काफ़ी मेन स्टाइल है ही ये क्रूस और मॉड्रिच, चुआमेनी क्रूस और मॉड्रिच I think सब बेस्ट मिडफील्ड है मैड्रिड की अभी तक जितना मैंने देखा है। और भाई एक, एक उसकी बात करेंगे ऐसे क्या सीन था गेम का, क्या अप्रोच थी, पर एक और बंदे की बात करनी है और ऑब्वियसली विनीशियस की बात करेंगे क्योंकि ये मैच उसके लिए था, लाइक ऑलमोस्ट पूरा सेटअप ऐसा हुआ था गेम का, नैरेटिव ऐसा था। पर भाई वेलवर्दे की बात करनी है, अब मेरे को नहीं पता, मैं मैं थोड़े इस, मैं इसमें सोच रहा हूँ अभी कि क्या ये एक चेंज है, वो you know her season कहीं ना कहीं एक देखते हैं एक सॉर्ट ऑफ एक रेवोल्यूशनरी चीज़, लाइक काफ़ी डिफरेंट जो एक प्लेयर को प्रोपेल करती है वो फॉर लाइक एक नेक्स्ट लेवल पे।
और क्या वेलवर्दे के साथ ही है? लाइक आई थिंक कि पता नहीं क्यों मेरे को फीलिंग लाइक ऐसा है नहीं। लाइक मेरे को फीलिंग ऐसी आती है कि वेलवर्दे इस वो ना वो बन रहा है गैरेथ बेल। अब ऐसा है नहीं, गैरेथ बेल ऑब्वियसली एक अटैकर था, more like more attacker to what Valverde is, और डिफरेंसेस हैं दोनों के गेम में और वो सब, पर फील वैसी आती है, लाइक वो इंजन, वो एबिलिटी, वो स्पीड, पेस, पावर, वो एथलेटिसिज्म, उसकी वजह से लगता है शायद, या तो वो बायस है फिजिकल क्वालिटीज को लेकर। पर तुम चलो ये बताओ, तुम मेरे को बताना कमेंट्स में, is he more of a Gareth Bale या फिर is he more of a David Beckham? क्योंकि बेकम भी शायद ऐसे ही खेलता था, वाइड मिडफील्डर टाइप, और एथलेटिसिज्म भी था बेकम में बहुत सारा। तो भाई ये मेरे को तो भाई वेलवर्दे के साथ जो भी अभी तक एंचेलोटी ने किया वो obviously it's paying dividends, but it looks great as well. Like उसका आई थिंक उसके क्वालिटीज़ का बहुत अच्छी तरह यूज़ है, लाइक और आई थिंक क्योंकि डिफरेंट भी है, लाइक वो बैलेंस है जहाँ पे विनीसियस का वो वन वी वन थ्रेट, यहाँ पे थोड़ी, यहाँ पे अलग चीज़ है, लाइक वेलवर्दे के साथ अलग चीज़ है, वो डिफेंसिव वो चीज़ तो दे गई ऑब्वियसली क्योंकि वैसे ही ब्रॉट ऑन है, बट उसके साथ वो उसकी डीप से कैरिंग वगैरह जो midfielder midfielderish kind of responsibility, तो वो I think has been a great mix, वो डायनामिक्स में काफ़ी अच्छा है। और रॉड्रिगो भाई, मैं रॉड्रिगो का ब्रेकआउट सीजन है विदाउट अ डाउट, मतलब तो अब तो है ही, जो लास्ट सीजन से वो कंटिन्यू कर रहा था, लास्ट सीजन के एंड से अब तक कंटिन्यू कर रहा है। तो I think great game, like कुछ कुछ individual, specially great game for the young boys जो मैड्रिड के यंगस्टर्स हैं उनके लिए ग्रेट गेम था। और कौन था भाई, कार्वाहाल, इस कार्वाहाल का हमेशा बिग गेम, कार्वाहाल ऑब्वियसली कार्वाहाल का अच्छा जाता है जब भी ज़रूरत होती है, इस टाइप का प्लेयर बन चुका है। तो भाई काफ़ी अच्छा, मिलिटाओ अलाबा काफ़ी कंफर्टेबल थे, कोर्तुआ ने मिस्टेक करी ऑब्वियसली, कोर्तुआ इस सीज़न उतना वैसे नहीं लगा, बट अगेन अभी तो कुछ अभी सीज़न स्टार्ट हुआ है तो कुछ ज़्यादा कह नहीं सकते। पर एक बात करनी है और वो है कि अप्रोच, लाइक जो मेरे को लगा कि मैड्रिड ने अच्छा किया, लाइक एक तो पहली बात कि एटलेटिको बहुत बहुत ख़राब थी, ठीक है, मतलब बहुत ख़राब कहना भी शायद गलत होगा, they were good at one thing और वो तो बॉल अच्छे से रख रहे थे, लाइक मतलब आज दिख रहा था कि they were good at the good with the ball, pressure में भी सस्टेन किया उन्होंने पोजीशन वगैरह वगैरह, पर बॉल के साथ कुछ ज़्यादा किया नहीं, बॉल के साथ बहुत इनडिसाइसिव लगा नहीं कुछ। ग्रीजमैन ने एक दो मोमेंट्स निकाले जब वो लगा कि अच्छा था, एक आध बार काउंटर प्रेस वर्क करी जब वो ग्रीजमैन ने शॉट लिया था long range, I think that's it. उनका उसके अलावा प्लान में कुछ वर्क करा नहीं, Madrid were very comfortable deep खेलने में कोई उनको ज़रूरत नहीं थी, और काउंटर पे तो उन्होंने वो इंसाइसिवनेस दिखा दी। पर एक और चीज़ थी जो मैड्रिड के फेवर में थी और वो थी I think not not necessarily favour, I think मतलब जो मैड्रिड ने यूज़ किया टू एक्सप्लॉइट। और मतलब वैसे तो सब लोग समझते हैं कि जब तुम किसी भी टीम के अगेंस्ट खेल रहे हो और जब तुम्हारे पास ऐसी क्वालिटी और पेस इन बिहाइंड हो जो मैड्रिड के पास है विनीसियस और रोड्रिगो में, तो what they had to do was कि बेट करो ना, बेट करना है। बेसिकली एटलेटिको को बेट करना है and then you can attack the spaces जब उनके विंग बैक्स आगे होंगे या सेंटर बैक्स आगे होंगे then you can attack it ये सिंपल आइडिया था। और पता क्या है, तभी आज कभी कभार मैड्रिड खेलती है फास्ट कभी कभार वो पोजीशन फास्ट हो सकती है। लाइक क्रूज मॉडरिच की क्वालिटी ऑब्वियसली दिख जाती है and they can be fast like fast not just कि बस काउंटर चलेगा और एकदम भड़ से भाग गए। फास्ट मतलब उनके पासेस में वेनम है, एक एक डायरेक्शन है, उस तरीके, एक मोटिव है पास में फास्ट होने का। आज क्या था, एक, आज they were taking time and they were not really passing वो बॉल रख रहे थे कैरी कर रहे थे कैरी कर रहे थे कैरी कर रहे थे। और मैं दिखाता हूँ, उनका जो सेकंड गोल था ना, उसमें 21 पासेस करे थे। 21 पासेस गुड बट ऐसा भी नहीं है बहुत ज़्यादा but they took I think more than a minute in just 21 passes तो वो क्योंकि दिखा रहा था लाइक वो करना था उनको मॉडरिच को बॉल रखनी है, थोड़ा अपने पैरों में चलानी है, वगैरह वगैरह। जैसी बेट हुआ एंड you see वो जो पूरा कॉम्बिनेशन था विनीसियस मॉडरिच के साथ कंबाइन करते हैं एंड बूम वो भाई एथल उसका वो जो एक्सेलरेशन थी फ्रीक थी ऑलमोस्ट बॉक्स के अंदर भी। तो वो चीज़ लाइक I think plan वो था बेट करना बेट करना टाइम लिया बहुत। मॉडरिच ने बहुत बार बहुत बार टाइम लिया, बहुत बार पास में बहुत टाइम लिया उसने। पूरा प्लान ही ये था कि जैसे भी तैसे करके जब उनके पास पोजीशन था बेट करो। ऑल्दो ऐसा नहीं लगा कि बहुत मैड्रिड ने भी क्रिएट बट I think उनको नीड नहीं थी स्पेशली पहले दो goals के बाद। पर उसके बाद Atletico Madrid did almost look to come back although late हो गया था 81 82 मिनट पता नहीं कितने मिनट्स पे उन्होंने मारा था फ़र्स्ट गोल हरमोसो का कंधे से मारा था उसने। फिर उसके बाद रेड कार्ड वगैरह बुलशिट फाइट लड़ाई धक्के मुक्की, ये सब हुआ। पर भाई ये बात करनी पड़ेगी, भाई जाओ फिलिक्स को क्या हो गया भाई? क्या करा उसने पूरे, पता है क्या है, एक तो जितना मैंने देखा लाइक ट्विटर पे कहते हैं फ्री जाओ फिलिक्स बंधा हुआ है सिमियोने ने बांधा हुआ है। But I think it is the we have reached a point where this question needs to be asked कि is it more about Diego Simeone और it has something to do with Felix as well like I think वो लाइक डिसइंटरेस्ट आई वो एबिलिटी वाली बात नहीं है it's not so much about ability वो एबिलिटी उसकी दिखती है लाइक वो है ऑब्वियस है but it's more about the disinterest वो इतना दिख नहीं रहा गेम में I don't see that sort of fire hunger उसके अंदर। But I think it's still early I guess कितनी गेम्स हुए ला लीगा में there still a lot of season to go world cup आएगा बीच में तो a lot a lot of things can change I think in fact इस जैसे ये सीजन है इतना वियर्ड से इतने सारे गेम्स उसके हिसाब से it's too early to tell anything about any team अभी तो, क्योंकि अभी वर्ल्ड कप आएगा वगैरह वगैरह, अभी इंटरनेशनल ब्रेक आ गई बोरिंग बट तो वो सीन होएगा और चेंज होएगा थिंग्स माइट चेंज और भाई I don't know मतलब सिमियोने के साथ तो मुश्किल लग रहा है चेंज होना, हर गेम डिफरेंट खिला रहा है इट्स ऑलमोस्ट लाइक सेल्टिक के अगेंस्ट हाई प्रेस किया मैड्रिड के अगेंस्ट हाई प्रेस नहीं किया पोजीशन रखा, बहुत अजीब है। Simeone is trying everything it job भी सेव नहीं कर सकता क्योंकि I think उसे सैक करना ही मुश्किल है। How are you going to sack the biggest legend of your club वो थोड़ा डिफरेंट है लाइक वो वो बहुत डिफिकल्ट है ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो एटलेटिको के साथ भाई बहुत वियर्ड बहुत मुश्किल सीजन बहुत मुश्किल। Look at their centre backs Felipe रेनियर क्या नाम है, रेनियर मंडावा और विटसल विटसल सीडीएम खेलता था, रेनियर वो था फुल बैक था, लेफ्ट बैक खेलता था। और फिलिपे इज़ वेल, फिलिपे 2018 के बाद से I have never never seen him play decent, इतना बेकार हो चुका है, लाइक बहुत ही गंदी डिफेंडिंग एट टाइम्स, प्लेयर्स को छोड़ना, बहुत फंडामेंटल मिस्टेक्स। बट क्या बोले, this has been for like long now, two season हो, दो सीजन हो चुके हैं, ये उन्होंने सॉल्व नहीं किया। आई थिंक साइनिंग्स भी वैसे नहीं करी सेंटर बैक में जाकर चाहिए। हिमेनेज और साविच दोनों अब लग रहे हैं इंजरी का इशू कर रहे हैं, हिमेनेज हमेशा से था, बट सैड भाई उनके बेस्ट डिफेंडर्स इंजर्ड रहते हैं और I don't know भाई कैसे करेंगे। पर पर ऐसे नहीं उनके पास क्वालिटी नहीं है, लाइक जो Griezmann Griezmann I think had a decent game, बुरा नहीं था, अच्छा था, did well. और जब वो आ गया था, एंगल कोरिया आ गया था तब अच्छा लगा, मोराटा, कुनिया, ये सब, I think they have a great team. Like आगे की तरफ कोंडोग्बिया, कोके, रोड्रिगो डे पॉल, जो I don't think had a good game, और ऐसे ऐसे प्लेयर्स अच्छी क्वालिटी है, but it it is not really working out. I don't know भाई, आई थिंक सिमियोने को, I think the cycle is at an end. Obviously कहना मुश्किल है, दर्द होता है कहते हैं, Simeone is a different personality, पर maybe it is the case, maybe शायद शायद भाई सिमियोने का टाइम खत्म हो गया। और भाई आई थिंक अब मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होगी कि क्या होगा ला लीगा में। ला लीगा लुक्स क्रेजी, वहाँ पे एथलेटिक क्लब भाई वेलवर्दे का क्लब खतरनाक कर रहा है, वेल अर्नेस्टो वेलवर्दे एथलेटिक के साथ कमाल कर रहा है, और आई थिंक वो थर्ड पे है शायद, थर्ड पे है। और अब देखो भाई सीज़न लंबा है, आई थिंक इस बार ऐसा नहीं हो, आई थिंक इस बार 90 प्लस पॉइंट्स, पता नहीं 90 पॉइंट्स के आसपास समथिंग लाइक, आई थिंक वहाँ तक जा सकती है टाइटल रेस, क्योंकि बारसा मैड्रिड दोनों की लाइक इंडिविजुअल लेवल पे लाइक प्लेयर क्वालिटी बहुत ज़्यादा है compare to rest of the league, तो वो एक I think will play a part. But obviously अभी वर्ल्ड कप है तो देखते हैं क्या चेंज होता है, क्या डायनेमिक्स चेंज होते हैं वगैरह वगैरह। तो मिलते हैं अगली बार। लेट मी नो भाई, वेब मेरे को मेन क्वेश्चन है वेलवर्दे के बारे में बताओ भाई, is he more of a Beckham और is he more of a Gareth Bale? तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।